गुड इवनिंग दोस्तों, मैं हूं शाहरुख और आप देख रहे हैं माइंडेड STUDY22। तो दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल माइंडेड STUDY22 में। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, हम हर स्टेप बाय स्टेप करके हर अधिनियम पे एक सिस्टमेटिक ढंग से सीरीज बाय सीरीज के तरीके से हम वीडियोस डाल रहे हैं। तो उसी तरीके से जो हमारी जो लक्ष्मीकांत की जो बुक है उसका जो चैप्टर नंबर वन है ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, तो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को हम दो भाग में पढ़ पढ़ना था, ठीक है। एक में था कि कंपनी का जो रूल था, ठीक है, और एक में था मतलब जो क्राउन रूल, ब्रिटिश क्राउन का रूल जो था उसके बारे में जानना था। तो अब एक एक करके धीरे धीरे हमने कंपनी रूल को तो समझ लिया है, ठीक है। कंपनी रूल में कौन कौन सा अधिनियम थे, सत्रह सौ तिहत्तर का अधिनियम था, ठीक है। उसके बाद सत्रह सौ इक्यासी का आया, उसके बाद सत्रह सौ चौरासी का आया था, ठीक है, फिर सत्रह सौ छियासी का आया था, हाँ, उसके बाद सत्रह सौ इक्यानवे है, वो फिर सत्रह सौ तिरानवे, सॉरी इक्यानवे नहीं है, सत्रह सौ तिरानवे का आया था, ठीक है। इन सभी अधिनियमों के बारे में मैंने आपको बताया है। अठारह सौ तेरह का चार्टर अधिनियम, ठीक है, तैंतीस का चार्टर अधिनियम, ये सब हमने आपको बताए थे। और अठारह सौ तिरपन के अधिनियम, ये सारे अधिनियम हमने जान लिए हैं इससे पहले वाली वीडियोज़ में, ठीक है। तो अब हम कंपनी जो रूल था उसको तो इन सारे अधिनियमों के माध्यम से समझ लिया है। अब हम जो समझने वाले हैं वो ताज का शासन को समझेंगे, यानी ताज का जो शासन था, ब्रिटिश क्राउन जो रूल था, वो किस तरीके से भारत में आता है और किस तरीके से वो भारत को अपने नियंत्रण में लेता है, भारत का शोषण वो किस तरीके से करते हैं, उनका जो प्रशासनिक ढांचा था वो ब्रिटिश क्राउन का वो किस तरीके का था, उसको हम समझेंगे। अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम से लेकर अठारह सौ सत्तावन के बीच बीच में जो भी अधिनियम हुए हैं, जो भी प्रावधान, जो भी कानून लाए गए हैं, जो भी व्यवस्था हुई है, उन सबको हम देखेंगे इसके बीच में, British Crown Role के बीच में, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए करते हैं शुरुआत अब हम अठारह सौ अट्ठावन के भारत शासन अधिनियम की। जो अठारह सौ अट्ठावन का भारत सरकार अधिनियम था, ये दरअसल क्या था, इस अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम को जानने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे कि इसका मतलब महत्व की जब हम बात करेंगे तो इसको थोड़ा समझ लीजिएगा। देखिए जो अठारह सौ अट्ठावन से पहले आप थोड़ा चलिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर, ठीक है, सबको पता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को आप सैनिक विद्रोह के नाम से भी जानते हैं, सिपाही विद्रोह आदि नामों से इसको जाना जाता है, ठीक है, यानी प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है, इन सब नामों से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जाना जाता है। तो इसके एक वर्ष बाद, एक वर्ष बाद अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम होता है। और ये अधिनियम जो हुआ इससे भारतीय जो भारतीय जो क्षेत्र थे उन पर क्या प्रभाव पड़ा, या फिर कंपनी रूल और जो ये क्राउन रूल था इनके आने से <coughs> क्या होता है वो हम समझते हैं। अब जब 1858 का जो ये भारत सरकार अधिनियम आया, इसने क्या कर दिया, इसका जो महत्व इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जो कंपनी रूल था, तो कंपनी रूल इसने क्या कर दिया, कंपनी रूल क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। और जो ब्रिटिश सरकार था यानी ब्रिटिश राजशाही क्राउन रूल को लेकर आता है ये कौन, 1858 का अधिनियम। तो 1858 में के आते ही क्या हो जाता है, कंपनी रूल क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। अब कंपनी व्यापार के तौर पे काम कर रही थी, फिर उसने धीरे धीरे अपनी एक निकाय तंत्र लेकर आई थी वो, ठीक है, नियंत्रक बोर्ड था, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर था, इन सबको लाया, धीरे धीरे अपना उन्होंने उसने राजनीति भी की, ठीक है। अब क्या हुआ, अब मतलब प्रत्यक्ष रूप से ब्रिटिश जो सर, सरकार है, ब्रिटिश सरकार प्रत्यक्ष रूप से अब भारत पर अपना क्या कर रही है, अपना राज चला रही है, ठीक है, 1858 के अधिनियम के बाद में। अब जो ये 1858 का अधिनियम था, अब कंपनी रूल का समाप्त होने का मतलब क्या था कि भैया जितनी पावर कंपनी ने दी थी किसको, गवर्नर्स को दी थी, ठीक है, किसको दी थी, गवर्नर्स को दी थी। राजस्व संबंधी जो भी गतिविधियां थी, नागरिक संबंधी, सैन्य संबंधी, जो भी इन सब से रिलेटेड जो भी गतिविधियां थी, उनको कंपनी से छीनकर ब्रिटिश राजशाही को सौंप देना है, ब्रिटिश राजशाही के लिए दे दिया गया था। इसका मतलब था कंपनी रूल का समाप्त होना। हम्म, ये था इसका एक मतलब महत्व। अब हम बात करते हैं इसका उद्देश्य क्या था, है कि जो 1858 का जो सर, भारत सरकार अधिनियम था, इसका लाने का उद्देश्य क्या था। इसका लाने का उद्देश्य था कि जो प्रशासनिक मशीनरी है, उन प्रशासनिक मशीनरियों में सुधार करके भारत पर अच्छे तरीके से ब्रिटिश राजशाही का शासन किया जा सके। ये इसका मेनली उद्देश्य रहा था 1858 के भारत सरकार शासन अधिनियम को लाने का। अब हम बात करते हैं जो 1858 की जो मतलब विशेष जो विशेषताएं हैं, जो प्रावधान हैं, हैं उनको अब हम समझते हैं। 1858 के भारत सरकार अधिनियम के जो प्रावधान क्या-क्या थे, विशेषताएं क्या-क्या थी, उनको समझते हैं। देखिए, सबसे जो पहला प्रावधान इससे संबंधित है, इसमें क्या था कि पद का नाम बदलकर वॉयसराय कर दिया। वाह वाह वाह, क्या बात है। देखिए, इससे पहले क्या था, सबसे पहले हम शुरू से ही चलते हैं, रिवीजन भी हो जाएगा। 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट मैंने आपको बताया, उसमें एक पद मिला, कौन सा पद था, बंगाल का गवर्नर जनरल। कौन सा था, बंगाल का गवर्नर जनरल, ठीक है। अब उसके बाद, उसके बाद कौन सा पद था, उसके बाद आया 1833 का अधिनियम। कौन सा अधिनियम आया था, 1833 का अधिनियम। और 1833 का अधिनियम में इस बंगाल के गवर्नर जनरल को क्या बना दिया, 1833 में बंगाल के गवर्नर जनरल को क्या बना दिया, भारत का गवर्नर जनरल बना दिया। अब ये जो बंगाल का गवर्नर जनरल था, 1833 का अधिनियम के तहत ये भारत का ही गवर्नर जनरल बन गया। हम्म?
<coughs> सॉरी, अभी जब ये भारत का गवर्नर जनरल 1833 के अधिनियम के तहत बन गया, अब आ रहा है 1858 का अधिनियम, और इसने क्या कहा कि भैया जो भारत का गवर्नर जनरल है, ये भारत का गवर्नर जनरल जो पद है इसका नाम बदलकर उसने क्या कर दिया, वॉइसराय कर दिया। ठीक है, क्या कर दिया, वॉइसराय कर दिया। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हैं? तो अब इनको आप देखिए, अब जो बंगाल का गवर्नर जनरल जो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के अधीन आया है, और उसके बाद जो 1833 का अधिनियम आया था वो कौन सा एक्ट ले, वो क्या लेकर आया था, वो भारत का गवर्नर जनरल कर दिया। उसके बाद 1858 का अधिनियम ने पद का नाम बदलकर वॉइसराय कर दिया। अब जो प्रथम वॉइसराय था वो कौन था, प्रथम वॉइसराय था, जो प्रथम वॉइसराय की बात हम करें तो लॉर्ड कैनिंग। कौन था प्रथम वॉइसराय? लॉर्ड कैनिंग था, हैं <coughs> सॉरी। और उसके बाद 1773 के जो रेगुलेटिंग एक्ट के तहत जो प्रथम बंगाल के गवर्नर जनरल बने थे, हैं, वो कौन बने थे, वो बने थे लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स बने थे, हैं। उसके अलावा जो 1833 के अधिनियम के अंतर्गत जो भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया था वो कौन था, लॉर्ड विलियम बेंटिक। कौन था? Lord William Bentinck. इन तीनों को आपका पता होना चाहिए। भारत का प्रथम वायसराय कौन था, बंग, प्रथम बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था, भारत का गवर्नर जनरल कौन था, इन तीनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। ठीक है, ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। अब, अब जो ये वॉइसराय पद का नाम बदल कर क्या कर दिया इन्होंने, वॉइसराय कर दिया। पहला प्रावधान तो ये हो गया। दूसरा जो प्रावधान था, दूसरा प्रावधान ये हुआ कि जो भारत में द्वैध शासन प्रणाली थी, द्वैध शासन प्रणाली, ठीक है, भारत में द्वैध शासन प्रणाली थी, इसको समाप्त कर दिया गया था। अब ये द्वैध शासन प्रणाली क्या थी, 1784 के रेगुले वो अधिनियम में मैंने आपको बताया था, 1784 के अधिनियम के तहत भारत में द्वैध शासन प्रणाली स्थापित होती है। द्वैध शासन प्रणाली मतलब जो कंपनी जो रूल था, है, कंपनी जो रूल था, कंपनी ने क्या किया, एक तरफ उसका बोर्ड ऑफ निदेशक था, मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर था, है, निदेशक बोर्ड था, निदेशक कोर्ट था, निदेशक कोर्ट, और एक तरफ था ये जो निदेशक कोर्ट था, ये क्या कर रहा था, कंपनी के व्यापारिक मामलों को, मतलब व्यापारिक मामलों का प्रबंधन करता था। और एक तरफ था क्या, वो नियंत्रक बोर्ड, और नियंत्रक बोर्ड का जो गठन किया गया था वो 1784 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत ही किया गया था, हैं। तो अब ये जो नियंत्रक बोर्ड था ये किसके लिए किया गया था कि भैया जो कंपनी राजनीतिक कार्य करेगी उन राजनीतिक कार्यों का प्रबंधन कौन करेगा, नियंत्रक बोर्ड करेगा। ठीक है, तो इस सत्रह सौ चौरासी का अधिनियम में द्वैध शासन प्रणाली क्या होती है, शुरू होती है, हैं, क्योंकि कंपनी के जो कार्य थे, राजनीतिक और व्यापारिक जो कार्य थे, वाणिज्य संबंधी कार्य थे, उनको मतलब अलग-अलग कर दिया। और अलग-अलग करने की वजह, करने के बाद उनके लिए अलग-अलग निकाय का गठन किया। भैया एक निकाय तो पहले से ही गठित थी, क्या थी, सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में मैंने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स आपको बताई थी, तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स तो पहले से ही थी, हैं, तो ये कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स व्यापारिक मामलों को देख रही थी कंपनी को। अब जो ये कार्य अलग-अलग किए थे तो राजनीतिक कार्यों का प्रबंधन करने के लिए भी एक निकाय की जरूरत पड़ी, और वो निकाय कौन सा था, वो निकाय था नियंत्रक बोर्ड। और इसी नियंत्रक बोर्ड का जब इस गठन किया गया, जब इनके कार्य अलग-अलग तरीके से चले, तो वहीं पे से द्वैध शासन प्रणाली की क्या हो गई थी, शुरुआत हो गई थी। और अब अठारह सौ अट्ठावन के भारत शासन अधिनियम में इस द्वैध शासन प्रणाली को क्या कर दिया गया है, समाप्त कर दिया गया है। ये इसका सेकंड प्रावधान था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा है। और तीसरा जो इसका प्रावधान है, तीसरे प्रावधान को हम देखते हैं कि भारत में राज्य सचिव, ठीक है, भारत में राज्य सचिव नामक पद प्रदान किया। जो अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन, भारत सरकार अधिनियम था, इसने एक तो पद का नाम बदल कर क्या कर दिया, वॉइसराय कर दिया, और फिर इसने, फिर इसने साथ में एक और पद दिया, और उस पद, वो पद क्या था, भारत का राज्य सचिव, ठीक है, क्या था, भारत का राज्य सचिव, ठीक है, यहाँ इसको कहीं कहीं पे भारतीय सचिव भी लिखा गया है, ठीक है, तो भारतीय सचिव या भारत का राज्य सचिव बात एक ही है। हम्म, तो अब जो ये पद नाम दिया, किस प, भारत का राज्य सचिव या भारतीय सचिव नामक जो पद दिया, तो ये, ये क्या था, एक मतलब जो ब्रिटिश सरकार जो थी, ब्रिटिश सरकार के एक प्रतिनिधित्व कर रहा था, ये ब्रिटिश सरकार का भारत में ब्रिटिश सरकार का प्रतिनिधित्व कर रहा था, हैं। और इसकी वजह से क्या हुआ कि जो ब्रिटिश सरकार जो है, इसकी वजह से भारतीय क्षेत्र पर अपना जो नियंत्रण थी वो अच्छी तरीके से बना रही थी, अपना नियंत्रण सशक्त कर रही थी। किसके तरीके से, भारतीय सचिव के तरीके से। इसीलिए इस पद को मतलब दिया गया था ब्रिटिश सरकार ने अपने फायदे के लिए। तो अब जो ये ब्रिटिश सरकार द्वारा जो ये पद दिया गया भारतीय सचिव का, इसकी, इसकी भी भैया कुछ खास बातें थी। इसकी क्या थी कि भैया जो भारतीय राज्य सचिव के पद पे होगा, है, वो क्या करेगा, वो ब्रिटिश सरकार के कैबिनेट का ही एक सदस्य होगा। क्या होगा कि ब्रिटिश सरकार का जो कैबिनेट होगा उस कैबिनेट का ही एक सदस्य होगा। दूसरी बात, ये यह जो है भारतीय सचिव जो होगा वो ब्रिटिश संसद के प्रति क्या होगा, उत्तरदायी होगा, ब्रिटिश संसद के प्रति जवाबदेह होगा, उसको जवाब देना पड़ेगा ब्रिटिश संसद के प्रति, ठीक है। तो ये, ये इसके कुछ नियम थे। तो अब ये जो था मेनली क्या था, ये जो भारतीय जो सचिव था ये भैया जो ब्रिटिश संसद थी, जो ब्रिटिश सरकार थी, उसके फायदे के लिए ब्रिटिश सरकार ने इस पद को प्रदान किया था 1858 के भारत सरकार अधिनियम के तहत, ताकि जो ब्रिटिश सर, सरकार है वो अच्छे तरीके से भारत पर अपना नियंत्रण बनाकर अच्छे तरीके से व्यापार कर सके, हैं, वस्तुओं कच्चा माल की प्राप्ति कर सके, हैं, उत्पादन करके कच्चे माल को खरीद के ले जा रही थी कंपनी कहाँ से, भारत से, फिर उसको अपने इंग्लैंड में माल बनाकर फिर उसको वापस महंगी कीमत पर बेच रही है कहाँ पे, इंडिया में। तो इस तरीके से उन्होंने शोषण किया था इंडिया में। तो ये एक मतलब बड़ा वो रहा इसका इतिहास, इस पर हम कभी अलग डिस्कस करेंगे। अब जो इसका एक और जो मेनली प्रावधान था, जो ये भारतीय राज्य सचिव जो पद इसने दिया, साथ में इस सचिव की सहायता के लिए पंद्रह सदस्यों की एक परिषद भी दी कि भैया जो भारतीय सचिव होगा इसके लिए पंद्रह सदस्यों का एक परिषद होगा और वो पंद्रह सदस्य भारतीय सचिव की क्या करेंगे, भारतीय सचिव की सहायता करेंगे। यानी सलाहकार के तौर पर, सहायता के तौर पर पंद्रह सदस्यों का एक परिषद दिया किसने, भारतीय सचिव के लिए ब्रिटिश सरकार ने। तो अब ये जो परिषद था, ये जो परिषद था ये क्या करता था, ये भारतीय सचिव के लिए सहायता करता था, भारतीय सचिव के लिए सलाह देता था और भारतीय सचिव इसकी सलाह के आधार पर क्या करता था, कार्य करता था। ठीक है, तो ये एक छोटा सा मतलब जो इसका एक प्रावधान था, ये भी इसका एक मेनली प्रावधान रहा है। यही और तो इसमें कुछ खास है नहीं, यही जो मेनली जो चार प्रावधान थे वही ये कि यही किए गए हैं, इनको अच्छे से समझ लीजिए। ठीक है, और इसी जो ये जो ये दिया गया था, ये परिषद दिया गया था, ठीक है, इसके पास एक मतलब अधिकार भी था कि ये मुकदमा चला सकता है भारत में भी इंग्लैंड में भी, ये दोनों जगह पे क्या कर सकता है, मुकदमा चला सकता है, इसके पास ये अधिकार था। और इस परिषद पे भी मुकदमा चलाया जा सकता है। देखिए परिषद क्या कर रहा है, भारत और इंग्लैंड में मुकदमा चला सकता है और इस परिषद के ऊपर भी मुकदमा चलाया जा सकता है। ये भी इसमें एक मतलब वो था, मेनली इसका क्या था, प्रावधान था। तो आशा करता हूं कि 1858 का भारत सरकार अधिनियम आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करिए, अगर आपको कोई डाउट नहीं है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना है। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर कर इसी तरीके की एक्ट बाय एक्ट यानी लक्ष्मीकांत को शॉर्ट वीडियोज़ के माध्यम से 10 मिनट 15 मिनट की वीडियोज़ के माध्यम से अच्छे तरीके से बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट को करते हुए इसको हम धीरे धीरे मतलब लक्ष्मीकांत की सीरीज के माध्यम से लक्ष्मीकांत की बुक को कंप्लीट करेंगे। तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं एक न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much.